हेलो फ्रेंड्स, टाइगर्स जो होते हैं वो सॉलिटरी लाइफ यानी एकांत जीवन को जीना पसंद करते हैं। वहाँ वो फीमेल टाइगर्स को आने नहीं देते हैं। वहाँ वो सेंट एक गंध को वितरित करते हैं जो उनके क्षेत्र की मार्किंग होती है। दूसरा जो टाइगर होता है वो उस मार्किंग को पहचान कर आगे बढ़ जाता है। इस प्रोसेस को फ्लेमन प्रोसेस कहते हैं। या तो वो टाइगर रुक कर उससे लड़ा लड़कर वो उस क्षेत्र में रह सकता है या आगे बढ़ सकता है। टाइग्रेस जो होती है उसका अपना अलग क्षेत्र होता है। वहाँ बहुत बूशी एरिया यानी झाड़ झंकियाँ होती हैं। वो एक गंध को वितरित करती है मेल को अट्रैक्ट करने के लिए। यहाँ पर मेल अट्रैक्ट होता है, वहाँ उनकी मैटिंग हो सकती है। मैटिंग उसकी मार्किंग, शेर की मार्किंग केवल गंध ही नहीं होती, उसका पग मार्क भी होता है। वो कहीं भी लगाकर अपना क्षेत्र बना सकता है। उसका मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन उसकी आवाज़ भी होती है। वैसे तो वो शांत रहता है पर अपनी आवाज़ को उत्पन्न करता है, चाहे वो फीमेल टाइगर के लिए हो या बच्चों।